हाय व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे तीन तरह की chutney और चाट वाली दही की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आज हम बनाने वाले हैं हरे धनिए और पुदीने की chutney, लाल मिर्च और लहसुन की chutney, खट्टी मीठी इमली की chutney और चाट वाला दही। ग्रीन chutney या फिर हरे धनिया और पुदीने की chutney बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप हरा धनिया और एक कप पुदीने के पत्ते लिए हैं। देखिए, हमने यहाँ पर जो हरा धनिया लिया है उसे हमें इसकी डंडी के साथ ही लेना है। chutney बनाते वक्त हम हरे धनिए को उसकी डंडियों के साथ ही इस्तेमाल करेंगे। इसे हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून दालिए यानी कि भुने हुए चने। देखिए, आप यहाँ पर दालिए की जगह एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, जैसे कि पाँच लहसुन की कलियाँ, दो छोटी हरी मिर्च, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ टी स्पून नमक। तकरीबन एक चौथाई कप जितना पानी ऐड करेंगे हम इसमें और इसे मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। देखिए, अगर आप गाढ़ी chutney बनाना चाहते हैं तो पानी की क्वांटिटी थोड़ी कम कर दें। अब हम बनाएंगे स्पाइसी लाल मिर्च और लहसुन की chutney. तो हमने यहाँ पर पाँच से छः लाल मिर्च ली है। ये जो लाल मिर्च है इसे हमने पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो दिया था। देखिए, पाँच मिनट तक गर्म पानी में भिगोने के बाद ये जो मिर्च है ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून लहसुन की कलियाँ, एक टेबलस्पून चीनी, हाफ टी स्पून नमक और हाफ टी स्पून जीरा। और इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए।
अब हमारी बनाई हुई हरे धनिया पुदीने की और लाल मिर्च लहसुन की चटनी में हम नींबू का रस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमें दोनों बोल में एक एक टेबलस्पून जितना नींबू का रस ऐड कर देना है। इसी के साथ यहाँ पर हमारी जो दो चटनी है वो बनकर तैयार है। अब हम बनाएंगे खट्टी मीठी इमली की चटनी। तो खट्टी मीठी इमली की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम इमली और खजूर को 15 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो देंगे। तो यहाँ पर हमने जो इमली और खजूर ली है इसे हम एक गिलास गर्म पानी में भिगो देंगे। तो हमने यहाँ पर जो 100 ग्राम इमली और 5 खजूर ली थी उसे भिगोए हुए 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। देखिए, ग्राइंड करने से पहले हमें इस मिक्सचर में से इमली और खजूर के सारे बीज अलग निकाल लेने हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़। तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम इमली के लिए 100 ग्राम गुड़ लिया है। आप इसकी जगह 100 ग्राम चीनी भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पर खजूर, गुड़ और इमली को मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब हमारे ग्राइंड किए हुए मिक्सचर को हम छन्नी की मदद से छान लेंगे। तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर ऐड करते जाएंगे और इस तरह चम्मच की मदद से चलाते हुए हम इसे छान लेंगे। इस तरह छन्नी की मदद से छान लेने से इमली के पेस्ट में जो रेशे और छिलके हैं जो अच्छे से ग्राइंड नहीं हुए वो अलग हो चुके हैं। अब हमारा जो इमली का पेस्ट है इसकी हम चटनी बनाएंगे। हमारे तैयार किए हुए इमली के पेस्ट को हम एक पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। इस चटनी को स्पाइसी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, आप उसे कम भी कर सकते हैं। और इसमें ऐड करेंगे आधा ग्लास पानी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद इसे कुछ देर तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हमने इसे 15 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से पका लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो अब डार्क ब्राउन हो चुका है। इसी के साथ हमारी जो इमली की चटनी है वो बनकर तैयार है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हम बनाएंगे चाट वाला दही। तो चाट का दही बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम गाढ़ा दही लिया है। ऐसा गाढ़ा दही घर पर कैसे जमाते हैं उसकी वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड की हुई है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब हम इस दही को अच्छे से फेंट लेंगे।
दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो हमने यहाँ पर दो टेबलस्पून पीसी हुई चीनी ली है। अगर आपका दही ज़्यादा खट्टा हो तो आप चीनी की क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट तक और फेंटेंगे। चीनी ऐड करने के बाद हमने इसे अच्छे से एक मिनट तक फेंट लिया है। इसी के साथ हमारा चाट का दही बनकर बिल्कुल तैयार है। इससे पहले भी हमने राजस्थानी लाल मिर्च की चटनी और बाजरे की रोटी की वीडियो शेयर की थी। अगर आपने वो रेसिपी नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।